नमस्कार दर्शकों, एक बार पुनः हाजिर हूँ मैं एक नए पाम की वीडियो के साथ आपके अपने चैनल GO vlogs पे। देखिएगा, दो चीज़ें देखने समझने की ज़रूरत है, देखने की भी ज़रूरत है। देखिएगा, किसी व्यक्ति के भाग्य कैसा होगा, वो नौकरी करेगा या व्यवसाय करेगा, और उसके जीवन में धन की क्या स्थिति होगी, और उसका जीवन लग्जरी से ओतप्रोत होगा या संघर्षमय जीवन वो जिएगा, उसकी भाग्य रेखा काफ़ी हद तक जो है इस चीज़ को इंगित करती है। लेकिन केवल भाग्य रेखा देखकर ये चीज़ें बताना भी थोड़ा सा अलग सा हो जाता है। अगर इस हथेली में ही देखें, भाग्य रेखा सीधे मणिबंध से लेके और शनि पर्वत तक चली जाती है। अगर आपकी हथेली में इस तरह से भाग्य रेखा है तो निश्चित ही जो है जीवन में निरंतर उन्नति होगी, इस चीज को ये इंगित करती है। और वाहन का और अपने घर का सुख निश्चित ही जीवन में प्राप्त होता है। लेकिन इस भाग्य रेखा को कहते हैं मणिबंध से लेके अगर शनि पर्वत तक चली जाए तो 20-22 वर्षों से ही भाग्योदय हो जाता है। व्यक्ति अपने बल पर जो है कुछ करने वाला हो जाता है और सुंदर रूप में भाग्योदय हो जाता है। लेकिन यहाँ पे भाग्य रेखा तो है, लेकिन इसमें एक चीज है, भाग्योदय नहीं हुआ है अभी, धन के मामले में संघर्ष ही है। क्यों है देखिएगा, इसका समझने की यहाँ पे थोड़ा कोशिश करिएगा। आपकी जो इंडेक्स फिंगर है और जो मिडिल फिंगर है, इसके बीच के तीसरे पोरवे में काफी हद तक जो है छेद नजर आ रहा है। अगर हथेली में इस तरह सा जो है छेद नजर आता है तो व्यक्ति के मध्यम काल तक मानी 35वें वर्ष तक धन के मामले में निश्चित तौर पे संघर्ष की स्थिति रहती है। चाहे आप कितना भी अच्छा कमा रहे होंगे, लेकिन वो चीज़ दिखेगी नहीं, खर्चीला स्वभाव आ जाएगा, किसी न किसी रूप में खर्च हो जाएगा और हथेली में पैसा टिकना मुश्किल हो जाएगा। ये चीज़ जो है, इस चीज़ का विशेष ध्यान रखना। आपका जो भाग्योदय का काल है वो 36-37 वर्षों से शुरू है। जो धन की स्थिति बहुत सुंदर रूप में रहेगी वो 36वें वर्ष से रहेगी। और करियर में भी आपका उछाल जो है, सबसे अच्छा उछाल आपका जो करियर के मामले में आएगा वो आने वाला है आपका 42वें साल से। इस तरह से एक रेखा निकल के बुध की ओर जा रही है और 42वें साल से कहीं ना कहीं जो है जीवन काल में ये चीज़ ध्यान रखना, राहु का प्रबल प्रभाव पड़ेगा, मगर अच्छे रूप में पड़ेगा, और वो प्रबल प्रभाव बुध से युक्ति बनाएगी और आपके व्यापार में या वैज्ञानिक सफलता में ये आपको निश्चित ही जो है काफ़ी हेल्प करेगी और किन्हीं दो स्रोतों से व्यक्ति धन पाएगा। क्यों पाएगा? क्योंकि ये रेखा यही चीज़ देती है और भाग्य रेखा भी इस तरह से सुंदर अवस्था में हो तो निश्चित ही जीवन काल में दो स्रोतों से व्यक्ति के पास पैसा आता है। इस चीज़ को आप समझ लीजिएगा। दूसरा, एक रेखा आपके छियासठवें वर्ष में जीवन रेखा से निकलकर और बुद्ध की ओर जा रही है। ये व्यापारिक गुणों में वृद्धि तो करेगी, साथ साथ में जैसे जैसे आपकी उम्र बढ़ेगी वैसे वैसे जो है ये धन के मामले में, व्यापार के मामले में अच्छा खासा साम्राज्य आप स्थापित कर पाएंगे, इस और इशारा कर रही है। लेकिन थोड़ा देखिएगा चौंतीसवें वर्ष में, थोड़ा देख लीजिएगा चालीस बयालीसवें वर्ष में कहीं ना कहीं जो है चिंता का भाव भी देती हुई यहाँ पे दिखाई दे रही है। इस चीज़ की और भी थोड़ा ध्यान दीजिएगा। और बुढ़ापा काल में जो है पैसा तो जीवन काल में आएगा, लेकिन कहीं ना कहीं गलत निर्णयों से आप उस पैसा को खर्च न कर ले, इस और भी इशारा करता हुआ आपका दिखाई दे रहा है कि धन के मामले में जो है कमजोरी रह सकती है और हमेशा नहीं रहेगी ये स्थिति। ये बुढ़ापे काल में रह सकती है अगर आपने गलत निर्णय ले लिए तो, संभल नहीं पाए तो। ये आपकी हथेली बताती हुई यहाँ पे नजर आ रही है। अब हम आपके वर्तमान को देखते हैं। आपकी हथेली का पूरा विश्लेषण जो है यहाँ पे बारीकी से करने की कोशिश करते हैं और हम खुद भी समझने की कोशिश करते हैं इस हथेली को, आपको भी समझाने की कोशिश करते हैं। जहाँ तक हो सके समझेंगे भी और समझाने की भी कोशिश करेंगे। देखिएगा, उससे पहले मैं अपने उन व्यूअर्स से एक प्रार्थना करना चाहता हूँ, एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूँ, जो लोग हमारी वीडियो देख रहे हैं और बहुत पहले से देखते हुए आ रहे हैं, लेकिन उन्होंने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, तो जब ये वीडियो चल रही है इसके नीचे रेड कलर में सब्सक्राइब लिखा होगा, आपको वो बटन दबाना है। साथ में घंटी का आइकन आएगा, उसको भी दबाना है। सबसे पहले महत्वपूर्ण वीडियो देखने के लिए हस्तरेखा से संबंधित, Palmistry से संबंधित देखिएगा। हमारा जो ये GO vlogs है इसमें हम रियल हथेलियों का विश्लेषण करते हैं और हर हथेली में, चाहे वो उंगलियों का प्रकार हो, चाहे वो रेखाओं का प्रकार हो, चाहे वो ग्रहों की स्थिति हो, अलग-अलग होती है और हर व्यक्ति के सवालात भी अलग-अलग ही होते हैं।
ठीक है ना। तो उन सवालात का जवाब कैसे दिया जाता है, कैसे ग्रहों को देखा जाता है, कैसे जो है रेखाओं का विश्लेषण किया जाता है, कैसे हथेली का आकार के आधार पर विश्लेषण किया जाता है, ये हम अपनी हर वीडियो में बताते हैं। यदि आप इसमें रुचि रखते हैं, सीखना सीख रहे हैं या शौक के तौर पे देखना चाहते हैं, तो इसके लिए आपको हमें सब्सक्राइब करना होगा, क्योंकि आप यदि हमें सब्सक्राइब कर लेते हैं तो मैं जो भी वीडियो अपनी यूट्यूब में अपलोड कर लूँगा तो उसका जो नोटिफिकेशन है वो आप तक पहुँच जाएगा और आप उस चीज़ का अच्छा खासा फ़ायदा उठा सकते हैं और अपना मन पसंदीदा प्रोग्राम देख सकते हैं। इसी उम्मीद के साथ आगे बढ़ता हूँ और ये भी उम्मीद करता हूँ कि आप इस वीडियो को लाइक ज़रूर कर लीजिएंगे, क्योंकि आपका एक लाइक जो है ये वीडियो उस लोगों तक पहुँच जाएंगे जिनको वास्तव में इसकी ज़रूरत है। इसी उम्मीद के साथ देखिएगा, इनकी जो उंगलियां हैं, सबसे पहले इस उंगली को देखिए, बहुत जो है इस तरह से साफ मुड़ रही है, तो धार्मिक भावना को बताती है। व्यक्ति के अंदर धार्मिक भावनाएं अच्छी खासी मात्रा में उपलब्ध है। दूसरा आप देखोगे ये भी जो है इस ओर पहुंच रही है, ये भी इस ओर पहुंच रही है, मतलब सभी उंगलियों का झुकाव मिडिल फिंगर की ओर है। तो वर्तमान में शनि के गुण ज़्यादा आ रहे हैं और जब भी हमारे जीवन काल में शनि के गुण ज़्यादा आते हैं तो इसका प्रभाव कम से कम ढाई साल, ज़्यादा से ज़्यादा सात साल रहता है और इस दौरान ये नौकरी का मालिक होता है। इस दौरान नौकरी करने में, नौकरी पाने में या नौकरी बदलने में, चाहे हल्के रूप में रहे, मगर अड़चनों का सामना व्यक्ति को करना पड़ता है। दूसरा, जीवन काल में खुशियों में ये कमी लाता है। सबसे बड़ा जो है इसका कारण ही यही होता है। चाहे आप व्यापार करो, चाहे आप नौकरी करो, हल्के रूप में अड़चनों का व्यक्ति को सामना करना पड़ता है। ठीक। और जब इस उंगली और इस उंगली के बीच में छेद हो तो पैंतीसवें वर्ष तक व्यक्ति के जीवन काल में आर्थिक रूप से संघर्ष का सामना व्यक्ति को करना पड़ता है। ये आपकी हथेली कह रही है। लेकिन एक चीज़ और है, ये इस तरफ मुड़ रही है, ये दूसरी चीज़ भी बताती है, धन के प्रति और नेम और फेम के प्रति जीवन काल में सदा झुकाव बना हुआ है कि अच्छा खासा धन आ जाए, अच्छा खासा नाम हो जाए, अपना वर्चस्व जो है स्थापित कर ले।
हिम्मती स्वभाव है क्योंकि लंबी है, यश पाने की इच्छा है और यश की प्राप्ति निश्चित रूप से होगी, क्योंकि सूर्य की उंगली अगर लंबी हो जाए और मध्यमा से छोटी रहे लेकिन तर्जनी से लंबी रहे तो व्यक्ति जो है मान सम्मान प्राप्त करता है, यश की प्राप्ति व्यक्ति को होती है, सफलतम व्यक्ति हो जाता है। ऐसा व्यक्ति अच्छे क्षेत्रों में जो है व्यक्ति उन्नति करता है। लेकिन यहाँ पे आपका जो सूर्य का पर्वत है, ये देखो यहाँ पे बहुत ज़्यादा बैठा हुआ है। वर्तमान समय में जितनी आप मेहनत कर रहे हैं, जितना आप परिश्रम कर रहे हैं, आपकी उस मेहनत का, आपकी उस परिश्रम का आपको पूरा श्रेय, पूरा क्रेडिट नहीं मिल पा रहा है। छोटा काम हो चाहे बड़ा काम हो, बहुत ज़्यादा मेहनत के बाद उस काम में सफलता मिलती है। कई बार जो है काम बनते बनते रह जाता है। आपकी हथेली में, आपके जीवन में अच्छी अपॉर्चुनिटी तो आती है, लेकिन वो हाथ से निकल भी जाती है, उसको आप कैश नहीं करा पाते हैं। चाहे आप नौकरी कर रहे हो, चाहे व्यवसाय कर रहे हो, उसमें अभी विस्तार की संभावना नहीं दिखाई पड़ रही है। लेकिन यहाँ पे एक रेखा जो है इस तरह से जारी है, ये यश की प्राप्ति करवाती है, धन की प्राप्ति करवाती है। ये रेखा गद्दी दिलाने वाली रेखा है। ऐसा व्यक्ति अपना बिजनेस भी करता है। लेकिन बहुत सारी रेखाएं अगर उसको यहाँ वहाँ काट ले और जगह जगह जो है रेखा कट रही हो तो व्यक्ति जो है कर्जे तले भी दब सकता है। इस ये स्थिति भी आ जाती है। थोड़ा सावधान भी रहने की ज़रूरत है। लेकिन यहाँ पे एक वर्ग भी बनता हुआ साफ तरीके से दिखाई दे रहा है। कहीं ना कहीं इंपोर्ट एक्सपोर्ट के क्षेत्र में या अपना बिजनेस करेंगे तो आने वाले अड़तीसवें वर्ष से अड़तीसवें वर्ष से ध्यान रखिए, आप अगर अपना व्यवसाय करते हैं तो आपका व्यवसाय अच्छा खासा जो है कई शहरों में जो है उसकी ब्रांचेज हो जाएंगे, कई शहरों में वो फैल जाएगा और नौकरी भी करेंगे। लेकिन कहीं ना कहीं जो और बयालीसवें वर्ष में तो राहु का अच्छा प्रभाव दिख रहा है, तो व्यक्ति एक से ज़्यादा शहरों में अपना व्यापार करेगा। इस और भी जो है सूर्य का पर्वत यहाँ पे दिखाई पड़ रहा है, लेकिन वर्तमान में विस्तार नहीं दे पा रहा है। आपकी मेहनत का फल जो आपके अंदर क्वालिटी है उसको नहीं दिखा रहा है।
और यहाँ पे आपकी जीवन जीवन की एक एक से दो रेखाएं, सहयोगी रेखाएं दिखाई पड़ रही हैं, जो आपकी प्रतिभा को और तीव्र बुद्धि को इंगित करती हुई यहाँ पे नजर आ रही है। और दूसरों का सहयोग भी आपको जीवन काल में अच्छा खासा मिलेगा और भगवान की भी बहुत अच्छी कृपा आपके ऊपर बनी हुई है और बनी हुई रहेगी। सोचने और समझने की शक्ति भी आप में विशेष रूप से होगी। और जीवन काल में यदि एक बार कोई निर्णय ले लेंगे, उसे अंत तक निभाने का सामर्थ्य भी आप रखेंगे। और ज़्यादातर जो ऐसे व्यक्ति होते हैं, अपने जीवन काल में एक ही उद्देश्य लेकर आगे बढ़ते हैं और जब तक उस उद्देश्य या लक्ष्य की प्राप्ति नहीं हो जाती है तब तक ऐसे लोग विश्राम नहीं लेते हैं। बयालीसवें वर्ष से जो आपका व्यक्तित्व नजर आएगा, अच्छा खासा प्रभावशाली यहाँ पे नजर आता हुआ दिखाई पड़ रहा है। और देखिएगा, एक रेखा यहाँ से प्रोग्रेस रेखा निकलकर बृहस्पति से युक्ति बना रही है, जो आपकी राइटिंग स्किल्स के साथ साथ नेतृत्व क्षमता के गुणों में वृद्धि करती हुई नजर आ रही है। और विदेश यात्रा का भी अच्छा खासा मौका मिलता हुआ यहाँ पे दिखाई दे रहा है। आप शिक्षा के क्षेत्र में हो, इंजीनियरिंग के क्षेत्र में हो, मैनेजमेंट के क्षेत्र में हो, चिकित्सा के क्षेत्र में हो, इन क्षेत्रों में अगर नौकरी कर रहे होंगे तो बयालीसवें साल में या छत्तीसवें साल में अच्छा खासा जो है प्रमोशन मिलने की उम्मीद यहाँ पे बृहस्पति जी दिखाई दे रहे हैं। और बृहस्पति को देखा जाए, जो आचार्य गुरु हैं, धन का ग्रह जो है, सुंदर और पुष्टता लिए हुई है, उभरी हुई दिखाई दे रही है ना ये जगह, जातक श्रेष्ठ होंगे, स्वयं उन्नति करेंगे और जो आपसे जुड़ेंगे या आपके संसर्ग में आएंगे, आप उन्हें भी उन्नति करने में सहायता प्रदान करेंगे, सहयोगी होंगे। थोड़ा सा ईगो प्रॉब्लम जीवन में रह सकता है, इस और थोड़ा ध्यान दीजिएगा। वैसे विद्वान रहेंगे, न्यायप्रिय है, अपनी बातों का निर्वहन करने वाले हैं और परोपकार की भावना भी है और धार्मिक भावनाएं तो अच्छी खासी हैं। और इस तरह से बृहस्पति जी पुष्टतम अवस्था में होते हैं ना, सुंदर अवस्था में होते हैं ना, तो व्यक्ति विद्वान होता है, ज्ञानी होता है। आने वाले समय में अपार मान सम्मान की प्राप्ति होगी। जीवन में बहुत सारा सम्मान मिलता हुआ दिखाई दे रहा है, चाहे सड़क के किनारे से हो, महलों की ऊंचाई तक हो, हर जगह जो है यहाँ पे सम्मान मिलता हुआ दिखाई दे रहा है। जीवन में संघर्ष तो रहेगा, समस्याएं तो आएंगी, लेकिन आप समस्याओं से बच भी जाएंगे। इस और जो है आपका बृहस्पति यहाँ पे दिखा रहा है।
कहीं से एक से ज़्यादा स्रोतों से व्यक्ति पैसा कमाएगा, अपने जीवन में अर्निंग करेगा और प्रोग्रेस भी जो है होती हुई यहाँ पे नजर आ रही है। यहाँ पे शनि के पर्वत में देखें एक चिन्ह बनता हुआ दिखाई दे रहा है जो आपको जो है आने वाले समय में क्रिएटिव बनाएगा, दार्शनिक किस्म का व्यक्ति बनाएगा और जो शत्रु पक्ष है वो आपका कुछ भी नहीं बिगाड़ पाएगा। और रहस्यमयी विद्याओं की तरफ खोज करता भी आप होंगे, जैसे ज्योतिष है, तंत्र विद्या है, या अपने क्षेत्र में कुछ रहस्यमय खोज कर सकते हैं। इस और भी जो है आपका शनि यहाँ पे दिखाई दे रहा है। और शनि में त्रिभुज होना भी एक अलग चीज बताता है। यदि शनि पर्वत पे त्रिभुज होता है तो ऐसा व्यक्ति भक्ति के मामले में, रहस्यमयी चीजों के मामले में ज़्यादा खोजी होता है। और भक्ति के मामले में तो विशेष भक्ति होती है ऐसे लोगों की, बहुत लोग समझ पाते हैं इनकी पूजा को, इनकी भक्ति को। और ये रेखा जो है कहीं ना कहीं विदेश से भी जो है धन का अर्जन कराती हुई नजर आ रही है, लेकिन वर्तमान समय में बकरी अवस्था में शनि है। और शनि जब बकरी अवस्था में होता है तो नौकरी करने में, नौकरी पाने में या नौकरी बदलने में समस्याओं का सामना व्यक्ति को करना पड़ता है। और ये कम से कम ढाई साल नहीं तो पाँच साल तक ये चीज़ें रहती हैं। और अभी देख रहे हैं हम तो ढाई साल तक जो है इसका असर थोड़ा ज़्यादा मात्रा में रहेगा, उसके बाद थोड़ा कम मात्रा में होगा, लेकिन पाँच साल तक ये पूरा असर जो है आपके जीवन में रखे हुए यहाँ पे नज़र आ रहा है। जीवन की रेखा आपकी देखी जाए तो जीवन की रेखा भी बहुत सुंदर है। जीवन में जो है थोड़ा संघर्ष तो बना रहेगा, लेकिन निरंतर उन्नति की ओर भी इशारा कर रहा है। आपकी मस्तिष्क रेखा भी आपको क्रिएटिव बना रही है और आप स्वतंत्र विचारधारा के भी यहाँ पे नज़र आ रहे हैं। किसी के अंडर में, किसी के कंट्रोल में ज़्यादा काम नहीं कर सकते हैं। और जीवन के शुरुआती क्षणों में जो है काफ़ी संघर्ष रहा होगा, जो धीरे धीरे कम होता जाएगा। अगर हृदय रेखा देखें, हृदय रेखा भी आपकी बहुत सुंदर है। माता पिता की सेवा बहुत अच्छी करेंगे और आदर्शवादी व्यक्तित्व तो आपका रहने वाला है। जैसे जैसे उम्र बढ़ेगी दृढ़ निश्चयी व्यक्ति होता जाएगा। इस और जो है आपकी हथेली इंगित करती हुई यहाँ पे दिखाई दे रही है। वाहन का सुख, मकान का सुख अपने जीवन काल में निश्चित तौर पे मिलता हुआ यहाँ पे दिखाई दे रहा है। और घर का सुख, जो मकान का सुख है, जिस तरह का मकान आप चाहते हैं वो आपको चालीस के बाद ही मिल पाएगा। लेकिन वाहन का सुख आपको अगर नहीं प्राप्त हुआ है तो छत्तीसवें या सैंतीसवें वर्ष में वाहन का सुख भी प्राप्त होगा। और अगर देखा जाए यहाँ पे थोड़ा वर्तमान समय को हम देखें तो वर्तमान समय में थोड़ा संघर्ष चल रहा है और ये संघर्ष ढाई सालों तक ज़्यादा दिखा रहा है क्योंकि शनि का प्रभाव पड़ रहा है यहाँ पे। पैसे आपके जीवन में आते तो हैं लेकिन पैसे अभी बच नहीं पाते हैं, धन के रूप में भी संघर्ष ही यहाँ पे दिखाई दे रहा है। थोड़ा मानसिक परेशानी भी शुक्र आपको दिए हुए है। बहुत ज़्यादा मेहनत, बहुत ज़्यादा परिश्रम के बाद भी अभाव की स्थिति को दिखाता हुआ यहाँ पे शुक्र आपका नजर आ रहा है। लेकिन व्यक्तित्व तो बहुत अच्छा रखेगा, पर्सनालिटी बहुत अच्छी रहने वाली है, इस और भी इशारा कर रहा है। अंगूठा आपका पीछे की ओर जो है मुड़ा हुआ है, लचीला है, परिस्थिति के अनुसार ढलने वाले व्यक्तित्व दिखाई दे रहा है। इच्छा शक्तियाँ बहुत ज़्यादा हैं और उन्हीं इच्छा शक्तियों को ज़्यादा सोचने पर मानसिक परेशानी जो है हो जाती है। थोड़ा सा ध्यान रखिएगा और संयम रखिएगा। यहाँ पे अगर जीवन हृदय रेखा को देखें, एक त्रिकोण यहाँ पे बनता हुआ दिखाई दे रहा है। अपने जीवन काल में अच्छी खासी जो है प्रॉपर्टी का योग यहाँ पे दिख रहा है। चालीस के बाद, बयालीस के बाद पैंतालीसवें वर्ष तक, लगभग चालीस से पैंतालीसवें वर्ष के बीच अच्छी खासी प्रॉपर्टी आप अर्जित करेंगे। अच्छी खासी अच्छी खासी अपने मन मुताबिक जो है प्रॉपर्टी यहाँ पे अर्जित करेंगे। इस और जो है आपके ये त्रिकोण बताता हुआ नजर आ रहा है। अभी की बात करें, अभी ढाई साल तक जो है संघर्ष ज़्यादा रहेगा, उसके बाद कम होता जाएगा। लेकिन छत्तीसवें वर्ष से जो है आपके अनुकूल समय यहाँ पे रहने वाला है। लेकिन बुढ़ापा काल में थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, जीवन में गलत निर्णय न ले, इन्वेस्टमेंट जो है अच्छी तरह से करिएगा, तब जाके बुढ़ापे काल में जो है अच्छा खासा धन आप अर्जित करेंगे। अगर देखा जाए तो भाग्योदय जो है आपका छत्तीसवें वर्ष से शुरू हो रहा है, बयालीसवें वर्ष में विशेष सफलता यहाँ पे दिखाई दे रही है और छत्तीसवें वर्ष से धन के मामले में आपके अंडर में जो है चीज़ें आएंगी और बयालीसवें वर्ष से कहीं ना कहीं दो स्रोतों से व्यक्ति पैसा कमाएगा। नेम और फेम के लिए आपको सूर्य का पर्वत पुष्ट करना होगा। नेम फेम आपको चालीस के बाद ही अच्छा खासा मिलेगा। प्रॉपर्टी के योग बयालीस से पैंतालीसवें वर्ष के बाद दिखाई दे रहे हैं। घर का योग चालीस वर्षों के बाद दिखाई दे रहा है। यदि वाहन का योग अभी नहीं हुआ है तो छत्तीसवें वर्ष से दिखाई पड़ रहा है। और अच्छा खासा जो है दो स्रोतों से जीवन में जो है अर्निंग आपकी होगी, इस और आपकी हथेली दिखाई दे रही है।
अगर देखा जाए तो मैंने आपकी हथेली का पूरा विश्लेषण करके आपको बता दिया है। इसके बाद भी अगर कुछ रहता है तो आप मुझे व्हाट्सअप ज़रूर करें, मैं आपके प्रश्नों का उत्तर निश्चित रूप से दूंगा। और साथ में उपाय भेज रहा हूँ, उनको करने की कोशिश करिएगा, आपके जीवन में अच्छा खासा प्रभाव उससे होगा और जीवन में मनोवांछित फल की प्राप्ति मिलेगी, प्राप्ति होगी। अगर इस वीडियो में देखा जाए तो इतना ही, मुझे आज्ञा दीजिएगा, एक नई वीडियो के साथ पुनः उपस्थित होऊंगा। तब तक के लिए नमस्कार और वीडियो देखने के लिए आप सभी लोगों का बहुत बहुत धन्यवाद।